अस्सलाम अलेकुम रह्मकुल्लाही बबरकातु हूँ तो स्टुडेंट्स हम आज है दरख 12 की उर्दू कहकसा से आखरी चेप्टर साहिल लुद्यानवी चेप्टर है गीत साहिल लुद्यानवी की इनमें दो गीत है एक गीत इन्हों ने लिखा है तो हिंदू बनेगा ना मुसल्मान बनेगा और दूसरा गीत है साथी हाथ बढ़ाना आज हम इन दोनों चेप्टर से औजेक्टिव कुशन को हल करेंगे इस्टुडेंट्स अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राब करें और सेयर करना ना भूले तो इस्टुडेंट्स आप एक एक कुशन को अच्छे से लिखेंगे क्योंकि इन से सवाल बहुत ज़्यादा एकजामे पूछे जाते हैं तो सुरू करते हैं हमारा पहला सवाल है साहिल लुद्यानवी की पैदाइस कब हुई सवाल नमर दो कहता है साहिल लुद्यानवी की पैदाइस कहां हुई थी A. लखनों में B. पटना में C. देहली में D. लुद्याना में तो दो का सही जवाब है D. इनकी पैदाइस लुद्याना पंजाम में हुई थी सवाल नमर तीन है साहिल लुद्यानवी का असल नाम क्या था अवसन अब्दुल्ला बी अब्दुरह्मान C. अब्दुल्हई D. अब्दुल्सलाम तो तीन का सही जवाब C. इसका असल नाम अब्दुल्हई था सवाल नमर चार कहता है साहिल के बालिद का नाम क्या था अवसन A. चौदरी फजल B. चौदरी अफजल C. चौदरी फजल मुहमद तो चार का सही जवाब C. चौदरी फजल मुहमद इनके वालिद का नाम था सवाल नमर पांच है साहिल के दादा फत्या मुहमद नामी गिरामी थे किस चीज़ में? अवसन B. बकील B. डॉक्टर C. सिपाही D. जमीन दा तो पांच का सही जवाब है इनके दादा का नाम भी पता चल गया इक इनके दादा का नाम था फत्या मुहमद सवाल नमर छे शाहिर के मामू का क्या नाम था? इन चेटर में इनके मामू के बारे में जिक्र क्या गया है इसलिए मैंने इस क्वेशन को दे दिया है सवाल 6 कहता है साहिर के मामू का क्या नाम था अवसन अब्दुरसीद B. अब्दुरजाद C. अब्दुल्लाद D. अब्दुल्हाई तो छे का सही जवाब है A. अब्दुरसीद सवाल नमबर 7 कहता है साहिर ने उर्दु और फार्सी का दर्स किसे से लिया था अब्सन A. अलमा एकबाल से B. फैयाज रफद से C. फैयाज हर गानवी से D. फजल मुहम्मद से तो साथ का सही जवाब है C. फैयाज हर गानवी से सवाल नमबर 8 है साहिर को किस सामराज से नफरत थी अब्सन B. ब्रतानवी D. मुगल B. मुगल C. तुर्की D. कोई नहीं तो आठ का सही जवाब है A. बरतानवी सरकार से सवाल नमबर 9 है किस रिसाला अद्वे लतीव के मदीर आला मुकरर किया गया किसे रिसाला अद्वे लतीव के मदीर आला मुकरर किया गया उसले कहता साहिर B, फत्या मुहम्मर C, फजल मुहम्मर D, कोई नहीं तो नौका सही जवाब है साहि लुदियान भी को सवाल नमर हमारा दस कहता है कि सज्जाद जहीर, अली सरदार जाफरी के हमरा साहिर मुंबई को आए थे औसने 1845, B, 1944, C, 1945, D, 1946 तो दस का सही जवाब ऐसी, 1945 में सवाल नमर 11 है, तकसीम हींद के वक्त साहिर कहां थे अवसने बंबई में, B, दहली में, C, लाहावर, D, कस्मीर में तो ग्यारा का सही जवाब है, A, बंबई में शवाल नमबर 12 तकसीम हींद के वक्त साहिर के दोस्तों ने उनकी मा को कहा भे दिया था और सने देहली, B, कस्मीर, C, बंगला देश, D, पाकिस्तान तो बारा का सही जबाब है D इनके दोस्तों ने इनके मा को जब देश का बटवारा हुआ तुसे पाकिस्तान भे दिया था सवाल नमर 13 शाहिर मा की तलास में कहा गए और सने कराची, B, लाहाउर, C, कस्मीर, D, बंबई तो तेरह का सही जबाब है B, लाहाउर यानि शाहिर लुदियान भी अपनी मा की तलास करते करते वो एक दिन पाकिस्तान यानि लाहाउर जा पहुँचा सवाल नमर 14 कहता है रिसाला सवेरा किस का था यानि किसने लिखा और सने चोधरी फत्य मुहम्मद, B, चोधरी फजल मुहम्मद, C, चोधरी नजीर मुहम्मद, D, साहिर कद्यान भी साहिर लुद्यान भी तो चोधरी का सही जबाब है C, चोधरी नजीर मुहम्मद शवाल नमर 15 लाहर से दिल्ली आने पर साहिर किस रिसाला के मदीर मुकरर हुए और से ने साहरा बी प्रेतलरी सी अदवे लतीफ डी कोई नहीं तो पंद्रह का सही जवाब है A. साहरा सवाल नमर 16 है साहिर को पदम सिरी का खिताब कम मिला और से ने 1979 में B. 1970 C. 1971 D. 1972 में तो सोला का सही जवाब है C. 1971 में शाहिर लुद्यानवी को पदम सिरी अवार्ड से नवाजा गया सवाल मर 17 है साहिर के किस मजमुएं पर स्वेत लेंड नहरु अवार्ड भी पेस किया गया और से ने आओ कोई खौब बुने B. परचाईया C. तलखिया D. गाता जाए बन जारा तो सत्रह का सही जवाब है A. आओ कोई खौब बुने ये रिसाला पर जो इन्हों ने लिखा था मजमुआ इन पर इसे सुवेत लेंड नहरु अवार्ड भी पेस किया गया सवाल नमबर 18 कहता है साहिर की वालदा का इंतकाल कब हुआ अवसर ने जुलाई 1974 में B. जुलाई 1975 C. जुलाई 1976 में D. जुलाई 1977 में तो 18 का सही जवाब है C. जुलाई 1976 में सवाल नमर 19 शाहिर का इंतकाल कब हुआ अवसर ने कहता है 12 नवंबर 1980 में B. 25 अक्तुबर 1980 C. 25 अक्तुबर 1981 में D. 25 अक्तुबर 1989 में तो 19 का सही जवाब है B. 25 अक्तुबर 1980 को साहिल उद्यानवी का भी इंतकाल हो गया सवाल नमबर 20 है साहिर की कबर कहां मौजूद है उसने देहली B. बंबाई C. पाकिस्तान D. लाहुर में तो 20 का सही जवाब है B. बंबाई में सवाल नमबर 21 के मंदर्जा जेल में से साहिर की किताब नहीं है उसने आओ के कोई खौब कुने B. गाता जाए बंजारा C. परचाया D. इबरतुल गाफिलीन तो 21 का सही जवाब है D. इबरतुल गाफिलीन इनकी किताब नहीं है इनको छोड़कर A. B. C. तीनों इनकी किताबे हैं इसे आप अच्छे से कोपी में लिख कर याद कर लेंगे सवाल नमबर 20 हमारे निसाम में साहिर के कितने गीत मौझूद है औसने 1, B, 2, C, 3, D, 4 तो 22 का सही जवाब है B 22 गीत हमारे किताब में इनकी मौझूद है एक है तो हिंदू बनेगा ना मुसल्मान बनेगा दुसरा गीत है शाती हाथ बढ़ाना सवाल नमबर हमारा 30 है कि गीत साती हाथ बढ़ाना किस फिल्म से लिया गया है यानि कह सकते हैं कि साही लुद्यानवी ने जो ये गीत लिखा है साती हाथ बढ़ाना तो ये किस फिल्म में गाया गया था यानि किस फिल्म का ये गीत है साहिर लुद्यानवी ने बहुत सारे ऐसे गीत लिखे बहुत सारे इन्होंने फिल्में भी लिखे तो उन्हीं में से एक गीत भी है साती हाथ बढ़ाना तो वो किस फिल्म से लिया गया यानि किस फिल्म के लिए वो इस गीत को लिखा था तो अवसन ये कहता है नया दवर बी धूल का फूल सी सोले डी कोई नहीं तो 23 का सही जवाब है ए नया दवर साती हाथ बढ़ाना ये गीत है फिल्म नया दवर का सवाल नमर 24 है गीत तु हिंदू बनेगा ना मुसल मान बनेगा किस फिल्म का गीत है उसन नया दवर बी धूल का फूल सी सोले डी दो किनारे तो 24 का सही जवाब है बी धूल का फूल सवाल 25 और आकरी सवाल है साती हाथ बढ़ाना इस गीत में कितनी बार आया है यानि गीत जो लिखा गया है साती हाथ बढ़ाना इन में साती हाथ बढ़ाना जो ये एक पंक्ती यानि कैसे तो ये मिस्रा जो है वो कितनी बार आया है और उसन ने चार बार भी पांच सी छे डीस साथ बार तो 25 का सही जवाब है सी 6 बार तश्रेयर से हमारे पूरे सवाल हो गए तश्रेयर उमीद है कि आप सारे क्वेशन को लिख लिए होंगे खुदा हाफिज